Hello everyone, Simon this side. आज हम बात करेंगे how to export leather. Leather का कुछ डिटेल में बात करने की कोशिश करूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ आए कि एग्जैक्टली कैसे export किया जाता है, उसके डॉक्यूमेंट्स हो गया, कहाँ पे export करते हैं, कहाँ से सोर्सिंग होती है और उसके वैरायटीज कौन कौन सी है, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं ऐसे बहुत सारे वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा आपके लिए। सो लेट्स स्टार्ट. देखिए, मैंने कुछ स्लाइड्स बनाए ताकि कोई चीज़ स्किप ना हो। देखो, leather का export जब भी आप करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल मार्केट में हर product के रिगार्डिंग उसके एच एस कोड है। अब एच एस कोड मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका कि what is H S code. अगर आप रॉ leather का कुछ भेज रहे हो तो अब इसका एच एस कोड आता है 41 के से एच एस कोड स्टार्ट होता है, चैप्टर में आता है, तो रॉ leather आपका 41 चैप्टर में आता है। और अगर कोई फिनिश गुड्स है leather की तो वो आता है 42 चैप्टर में आता है, एक मोटा मोटा। और आप जैसे इसका product डिफरेंशिएट होगा एच एस कोड चेंज होते रहेंगे, ठीक। अब leather product आप जब भी export करोगे तो आपको सी एल ई का आर सी एम सी लेना पड़ेगा। सी एल ई होता है काउंसिल फॉर leather export के लिए। तो जैसे अपेडा होता है एग्रीकल्चर product के लिए, वैसे leather के लिए होता है काउंसिल फॉर leather export, उसे सी एल ई बोला जाता है। अब इसमें वैरायटीज कौन सा है, जब भी आप leather में एंटर करते हो ना तो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है इसका कि लोग leather में भी क्यों इन्वॉल्व होते हैं, क्योंकि ये ऐसा आइटम है, हैंडीक्राफ्ट के बाद leather ऐसा आइटम है कि इसको आप स्मॉल पीसेस के साथ स्टार्ट कर सकते हो, स्मॉल क्वांटिटी के साथ, ठीक है। अब इसमें वैरायटीज कौन कौन सी है? एक होता है एक नया कॉन्सेप्ट, जैसे आपको सबको पता होगा कि बफेलो leather export होता है, ठीक है। आपका गोट leather है, शीप leather है, हॉर्स leather है, कैमल leather है, क्रोकोडाइल leather है। और अपार्ट फ्रॉम दैट अभी ट्रेंड क्या चल रहा है कि फिश leather का, मतलब जो फिश की स्किन होती है उसको भी यूज करके लोग उसमें से फिनिशिंग प्रोडक्ट्स बनाते हैं। तो एक नया कॉन्सेप्ट है फिश leather का, नया तो नहीं कह सकते, काफी टाइम से, बट हम लोग रेयरली देखते हैं वो। अब ये देखते हैं कि अगर इतने वैरायटीज है तो कौन से स्टेट में कहाँ पे क्या-क्या अवेलेबल होता है, कौन से स्टेट सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ leather है। तो एक तो सबसे ज्यादा आपको मिलेगा तमिलनाडु में, वेस्ट बंगाल में, आपको यूपी में, Maharashtra, Punjab, Delhi, Haryana, Kerala and Rajasthan. So these are some states जहां पे आपको प्रोडक्शन बहुत अच्छा मिलता है। अब तमिलनाडु में भी आपको पर्टिकुलर कहाँ पे जाओगे तो तमिलनाडु में आप जाओगे चेन्नई का है, अंबुर का है, रानीपेट का है, Vellore, Trichy and so many places are there in Tamil Nadu. West Bengal में आपका फेमस अगर आप देखो, देखोगे तो Kolkata is one of the best hub for leather. UP में आपका कानपुर हो गया, आगरा हो गया, नोएडा हो गया एंड सहारनपुर हो गया। इसके अलावा महाराष्ट्र में आपको मुंबई से अच्छा सोर्स मिलेगा मतलब, और पंजाब, दिल्ली, हरियाणा, केरला, राजस्थान के भी पार्ट में आपको मिल सकता है। अब सोर्सिंग की जब भी बात करोगे तो आपको ये देखना पड़ेगा कि किस रेट पे कौन सा स्टेट क्या देता है। अब आप कर रहे हो, आप सपोज करो यू आर फ्रॉम दिल्ली और मुंबई, आप सोर्सिंग करके अपने पोर्ट पे नहीं लाओगे। जैसे आपको तमिलनाडु से खरीदना है या तो वेस्ट बंगाल में आपको कलकत्ता से अच्छा रेट मिल रहा है, तो आप अपनी जगह पे नहीं लाओगे। आपको क्या करना है, आपको हर स्टेट का रेट देखना है, वेरीफाई करना है और वहाँ से बाय करके नियर बाय पोर्ट से, एयरपोर्ट हो गया या तो सी पोर्ट से आपको export करना है। सो ये बहुत सिंपल चीज़ है। या तो आपके नियर बाय से जहाँ से सोर्सिंग होती है और आप जहाँ पे रहते हो वहाँ से पोर्ट से आप इसको export कर सकते हो। अब इसमें कैसा होता है कि जहाँ पे मीट का कंजम्पशन ज़्यादा होगा ना, वहाँ पे सबसे ज़्यादा उसकी अवेलेबिलिटी होती है product की। तो ये सिंपल सा एक लॉजिक है। इसके अलावा हम export कहाँ करेंगे, आपको पता तो चल गया इसी स्टेट में मिलता है। हम export करते हैं, यूएसए में जाता है, जापान में जाता है, हांगकांग में जाता है, UK, France, Spain, China, Poland, Thailand, South Korea, South Africa, Australia, Malaysia, Portugal, इस जगह पे मेजोरिटी हम export करते हैं leather प्रोडक्ट्स के। और ऑलवेज रिमेंबर कि आपको कल्चर जानना बहुत ज़रूरी है। मतलब कल्चर का रीज़न क्या होता है कि जैसे अभी विंटर में तो leather में आपको फर, मतलब इन्वायरमेंट के हिसाब से भी बात कर रहा हूँ, विंटर सीजन वगैरह उस हिसाब से भी, तो आपका leather जैकेट में कभी कभी फर लगे होते हैं, तो जहाँ पे सबसे ज़्यादा ठंड है तो वहाँ पे वो चीज़ें चलती है। या तो अरेबिक के टाइम डिज़ाइन अलग हो जाता है leather का, तो डिपेंड करता है कि आप किस कंट्री को, किस सेगमेंट को कैप्चर कर रहे हैं। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि कल्चर के हिसाब से एंड कंट्री के हिसाब से आपको अपने product की डिज़ाइन वगैरह चेंज करनी पड़ती है, वो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जैसे कभी कभी इंग्लिश कलर्स होते हैं leather में भी, शूज़ का पैटर्न हो गया आपका, तो वो देखेंगे कि कौन कौन से टाइप्स होते हैं, कौन कौन सा वो होता है। और ExportImport के बिजनेस में ना leather का कैसा है, आप तो बड़े कंसाइनमेंट तो कर ही सकते हो, बट ये ऐसा है कि अगर आपका स्लो इन्वेस्टमेंट है तो आप स्मॉल स्मॉल product भी export कर सकते हो। किसके थ्रू? आप बाय एयर के थ्रू कर सकते हो, जो प्रॉपर export के कंसाइनमेंट जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आपको ये देखना पड़ेगा कि आप बाय कुरियर भी भेज सकते हो और बाय पोस्ट भी भेज सकते हो। तो बहुत सिंपल है इसको export करना। अब इसके अलावा देखेंगे कि प्रोडक्ट्स कौन कौन से होते हैं। तो leather का जब भी बात आता है सबसे पहले leather जैकेट्स होती है, बैग्स होते हैं, बेल्ट्स होती है, पर्सेस होती है, शूज होते हैं, बूट्स होते हैं, फर्नीचर में यूज होता है, जैसे leather का सोफा हो गया, leather का फर्नीचर हो गया, ऑल काइंड ऑफ। उसके बाद स्पोर्ट्स में आता है, ठीक है। अब इसके अलावा leather का यूज होता है आपका बुक, बुक बाइंडिंग के लिए और सैडल्स के लिए, जो घोड़े के ऊपर रखते हैं ना, मतलब जहाँ पे बैठते हैं, वो भी leather का लोग प्रेफर करते हैं। ग्लव्स के ऊपर काम आता है और वॉचेस के बेस पे काम आता है, जो वॉचेस के leather के पट्टे बनते हैं। तो ये इसलिए बताया ताकि आप जब भी नेक्स्ट टाइम बायर ढूंढो leather के, तो ऐसा मत डालना गूगल पे सिंपल कि leather इंपोर्टर्स इन जो भी कंट्री को आपको टारगेट करना है, ऐसे नहीं डालना है। जो जो वेराइटीज है उस हिसाब से आप अलग अलग leather के इंपोर्टर्स कैप्चर कर सकते हो कि उस हिसाब से कीवर्ड डाल के। अब जब आप leather का export करोगे ना, तो बायर आपको दो चार चीजें पूछेगा कि एक वाटर प्रूफ है कि नहीं, है ना, उसमें से स्मेल आ रही है कि नहीं आपके जो product आप export कर रहे हैं, फिर leather का टेक्सचर कौन सा है और leather का थिकनेस। ये छोटी सी बेसिक सी चीज है जिसका आपके बारे में पता होना चाहिए जब भी आप किसी को पीच करो अपने product के रिगार्डिंग। अब इसमें डॉक्यूमेंट्स तो वही आता है, आपका ExportImport का लाइसेंस हो, आपके आरसीएमसी का जो होता है, इनवॉइस पैकिंग लिस्ट लगती है। इसके अलावा कुछ छोटे से डॉक्यूमेंट है अगर बायर माँगता है तो। तो स्पेशल डॉक्यूमेंट में आईसीयू आता है, जैसे बोलते हैं इंटरनेशनल टेस्ट फॉर केमिकल, उसका एक रिपोर्ट चाहिए आपको। एक होता है आईयूपी मतलब इंटरनेशनल टेस्ट फॉर फिजिकल। उसके बाद आता है आईयूएफ, आता है इंटरनेशनल टेस्ट फॉर फिटनेस। और समटाइम्स बायर आपको ये माँगता है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन सर्टिफिकेट। तो ये छोटे से चीजें अगर आपको नहीं पता कि कहाँ से लाता है, तो जिससे भी आप काम कर रहे हो सीएचए के साथ, जो आपका कस्टम हाउस agent होता है, वो आपको अरेंज करके दे सकता है। आजकल सीएचए वो भी सर्विसेज आपको देते हैं। अब leather export करने का बेनिफिट क्या है, देखिए ड्यूटी ड्रॉबैक मिलता है इसको 2.60% मिलता है फिनिश product के ऊपर, रॉ मटेरियल के ऊपर नहीं मिलता है। 2.60% ओनली फिनिश product के ऊपर, और जो रोड टेप है वो 5% के बेस में है, लाइक 5% मिलता है रोड टेप पे। अब इसके अलावा अगर आपको मैं ऐसा बोलूं कि अगर मैं मुझे मार्केटिंग करनी है तो मैं कहाँ पे बेचूँगा वो product, तो सिंपल से अगर सपोज करो मैं leather जैकेट कर रहा हूँ, मैं इंपोर्टर्स वगैरह जो बाकी के लोग सिखाते हैं आपको कि गूगल पे कैसे सर्च करना है, क्या कीवर्ड्स होते हैं, कैसी चीजें वर्कआउट होती है, वो अलग है। अब सिंपल सा है कि अगर मुझे leather जैकेट export करना है तो मैं सबसे पहले देखूँगा कि बाइकर्स, अब लोग हार्ले डेविडसन चलाते हैं या तो नॉर्मल बाइक चलाते हैं, तो हर कोई जैकेट प्रेफर करता है leather की। तो हम ऐसे ऐसे देखेंगे कि हर product के, जैसे अभी फैशन इंडस्ट्री से क्या बिलोंग करता है, जैसे लेडीज पर्स है तो उसका मार्केट अलग होगा, सेगमेंट बॉयज का सेगमेंट अलग होगा, मेंस का बहुत अलग चीज है। तो आपको देखना पड़ेगा एक्चुअली आपको करना किस पे। अब सोर्सिंग की बात आती है तो मेरे पास बहुत ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ExportImport में जिनके पास खुद का leather का काम है। तो आप सिंपल से एक लॉजिक बताता हूँ, अगर आप रिटेल में कहीं से भी, बॉम्बे से, दिल्ली से, कहीं से भी आप leather की जैकेट लेते हो जिसके पांच साल की गारंटी होती है, वारंटी होती है, तो फाइव इयर्स तक आपको रिप्लेसमेंट भी हो जाती है। वो चीजें आपको चार हजार, साढ़े चार हजार के इंडियन मार्केट में मिलता है। But I am having a student जिनके पास मतलब ये वही चीजें सत्रह सौ, अठारह सौ रुपए से भी नीचे मिल सकता है और प्योर क्वालिटी फाइव इयर्स की गारंटी। सो आपको ऐसी सोर्सिंग ढूंढनी है and I can recommend some people, but directly मैं किसी को कॉन्टैक्ट नहीं दे पाऊँगा। पर आपको बता रहा हूँ कि ऐसे I am having a sourcing, जो भी मेरे प्रीवियस स्टूडेंट्स है जिनको है तो मैं उनके साथ नंबर शेयर कर दूँगा, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी के साथ। सो आई होप आपको कुछ समझ आया होगा। एंड uh, मेरा सेशंस चलता है ExportImport का ट्रेनिंग के रिगार्डिंग, जहाँ पे मैं वन टू वन सेशंस भी देता हूँ और ग्रुप में भी पढ़ाता हूँ। तो if you want to join export import का ट्रेनिंग, सो आप जस्ट मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन है, आप you can give me a call any time. And thanks for watching this video, have a great day guys, thank you so much. और कुछ भी डाउट है आप प्लीज पूछ ले सकते हो। Okay, thank you guys for watching this video.